कोल खरीते हैं इंडो रामा सिंफेटिक्स बढ़या नतीजह आते हुँ देख रहे हैं घाटे से मुनाफ़े में आई है कंपनी तो यह एक नतीजों का रियाक्शन आप इंडो रामा पर भी आते हुँ देख रहे हैं और यस कंपनी के मानजमेंट के साथ भी हम interaction करने वाले हैं तो उसका भी इंतजार रहेगा पर कुनाल जी जड़ा आप चार्ट पुल अप करें इंडो रामा छोटा स्टॉक से 60 रुपे के आसपस ट्रेड कर रहा है बट नतीज़ा अच्छा आते हो देखें कंपनी के कोई लेविल्स इंपॉर्टन्स है यहाँ प पास position है hold करें और जो बहुत aggressive traders हैं 60 रुपे के stop loss से buy कर सकते हैं तो मुझे लगता है buy करना चाहिए एक बार के लिए stock 67 तक का move आपको दिखा सकता है structure बड़ा जबरदस्त है और पूरे textile space में तेजी है तो यहाँ पर एक बहुत ही tight stop loss रखकर के खरिदारी भी कर सकते है 67 त से जादा की बड़त देखी है और overall मुनाफ़ा भी बल्किए माफ की जाए 40% की बड़त नहीं 80% से जादा की बड़त आए में देखी है 50 करोड घाटे के मुकाबले 130 करोड का मुनाफ़ा आते हो दिखा है कामकाजी घाटे से कामकाजी मुनाफ़े में है यह company तो हरी basis पर अ बड़ी ब्लॉग डील्स होते हो दिखी है जिसके वज़े से स्टॉक पर भी प्रेशर बनते हो दिख रहा है को फोर्च पर राइदे सर कहां पर आता है अगला सपोर्ट कांटर के लिए दीप नेक्स जो सपोर्ट है वो लगबग 3200 के आसपास के है तो मेरा मानना है कि लॉग पोशिंस नहीं रखने चाहिए अभी के लिए और 3200 के आसपास एक बार रिवी लेना चाहिए मुझे लगता है कि जस तरीके से बड़े वाल्यूम्स के साथ गिरावट देखने को मिल चाहिए जब तक हम 3400 के नीचे है तब तक 3200 के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए 3400 एक बहुत बड़ा बैरियर बनके कड़ा रहेगा आते दिनों के लिए बिलकुल तो कोफोर्च पर रखे नज़र 3200 का लेबल जो करने जी कहने काफी इंपोर्टन है और कर दो